हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। तो देखो, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूजीसी नेट के पेपर के बारे में। जिन सब्जेक्ट का पेपर 15 से 23 दिसंबर के बीच होने वाला था, उनका एनटीए ने परसों के दिन कुछ ही टाइम के लिए, समथिंग कह सकते हैं एक से डेढ़ घंटे के लिए उन्होंने नोटिफिकेशन डाला था, जिसमें उन्होंने डेट डिक्लेयर कर दी थी सब्जेक्ट वाइज कि किस सब्जेक्ट किस तारीख को कौन से सब्जेक्ट का पेपर होने वाला है। लेकिन फिर से उस नोटिफिकेशन को हटा दिया गया था और हमने उस संबंध में उनसे बात की थी तो हमें पता चला, उन्होंने बताया है कि दोबारा से डेट चेंज होंगी, कुछ जो दिनांक है उनमें बदलाव होगा। बाकी उन्होंने बोला है कि पेपर इसी मंथ में हो जाएगा, जो बचे बचे हुए सब्जेक्ट हैं उनका पेपर दिसंबर दिसंबर में हो जाएगा। कुछ डेट हैं जिनमें बदलाव करेंगे वो लोग, तो उसका नोटिफिकेशन वो जल्द ही जारी कर देंगे। अब वो नोटिफिकेशन वो कब तक जारी करते हैं इसके बारे में उन्होंने अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी, बस उन्होंने बोला है कि जल्द ही नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। वेबसाइट या फिर वर्कलोड ज़्यादा होने की वजह से हम ये बार-बार बदलाव कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने बोला है कि दिसंबर दिसंबर में ये पेपर हो जाएंगे जो बचे हुए सब्जेक्ट हैं उनका, और जल्द ही जो न्यू डेट है वो अनाउंस कर दी जाएंगी नोटिफिकेशन डालकर। तो ये था सारा का सारा सिस्टम। मेरे प्यारे साथियों, जो भी सब्जेक्ट के पेपर बचे हुए हैं, मेरे को पता है सभी के सभी कंफ्यूज हो रहे हैं, ठीक है, क्योंकि पता ही नहीं चल रहा। मोस्टली कैंडिडेटों को तो बहुत कल पता चला है कि वो जो नोटिफिकेशन आया था वो बदल चुका है, क्योंकि जैसे डेट आती है हमारा बिल्कुल फोकस हो जाता है पढ़ाई के ऊपर, फिर अचानक बदल जाता है तो हमें पता ही नहीं चल पाता। दूसरी बात, कंसिस्टेंसी टूट जाती है। जब पढ़ाई एक सिस्टमेटिक वे में होती है, जब 10 दिन बचते हैं पेपर के लिए तो हम 10 दिन का टारगेट डिसाइड करते हैं, हम 10 दिन का टाइम टेबल बनाते हैं, ठीक है, फिर उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई करते हैं। लेकिन फिर 10 दिन के लिए आगे बढ़ जाता है ना, तो बहुत बड़ी समस्या हो जाती है, क्योंकि बिल्कुल जायज़ सी बात है, 10 दिन में हम किसी भी सब्जेक्ट का सिलेबस कंप्लीट नहीं पढ़ सकते, ठीक है। हम चाहे कितना भी पढ़ने वाला क्यों ना हो, हम 10 दिन में कंप्लीट सिलेबस नहीं रिवाइज कर सकते। हम क्या करते हैं, 10 दिन का टाइम शेड्यूल बनाते हैं, उसमें जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है, जो हमें याद नहीं है उसको पढ़ते हैं। लेकिन फिर से डेट बदल जाती है तो फिर कंफ्यूज हो जाता है कि अब हम किस तरीके से पढ़ें, हम किसको छोड़ें, हम किसको पढ़ें, ठीक है। तो देखो दोस्तों, इस टाइम बहुत बड़ा, मतलब हम कह सकते हैं धोखा हो रहा है हमारे साथ, हमें एक तरीके से पागलों की तरह गुमराह किया जा रहा है। बार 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 चार चार पाँच पाँच दिन के बाद में डेट बदली जा रही है, लेकिन इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, सब कुछ उनके हाथ में।
हम क्या कर सकते हैं, हम अपने जेआरएफ के लिए एक्स्ट्रा वर्क कर सकते हैं। तो देखो, बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं होना है, पॉजिटिव एनर्जी रखनी है और सोचना है कि ये डेट क्यों बदल रही है, क्योंकि ये चाहती है कि आपका जेआरएफ हो। आपकी तैयारी में थोड़ी सी कमी थी, उसको स्ट्रॉन्ग करो, उसको मजबूत करो और जेआरएफ निकालो। बहुत मौका मिल रहा है, बहुत गजब तरीके से आपको एक्स्ट्रा पढ़ने के लिए टाइम मिल रहा है। इस तरीके से आप पॉजिटिव सोचो और गजब तरीके से पढ़ो, जिससे कि अब की बारी जेआरएफ निकल जाए, जून 2022 के लिए बिल्कुल भी इंतजार ना करना पड़े। ठीक है, तो बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक मेरे प्यारे साथियों। जैसे डेट अनाउंस होगी मैं आपको तुरंत बताऊंगा। हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks, bye. जल्द ही नोटिफिकेशन जारी होने वाला है।